टमाटर की फसल में खतरनाक फंगस अटैक में से एक है ब्लाइट। यदि आपकी फसलों में यानी टमाटर की खेती आप कर रहे हैं और उस पर फंगस का अटैक है यानी लेट ब्लाइट का और अर्ली ब्लाइट का बड़ी मात्रा में अटैक है, जिसे हम अंगेती झुलसा और पछेती झुलसा के नाम से जानते हैं। यदि आपकी टमाटर की फसलों में अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट है तो आपको हम फंगिसाइड के बारे में बताने वाले हैं, जिसका स्प्रे करके आप न केवल अर्ली ब्लाइट, लेट ब्लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं, बल्कि डाउनी मिल्ड्यू और यदि आप फ्रूट स्टेज में हैं यानी आपकी क्रॉप, तो फ्रूट्स रॉट्स का भी यह कंट्रोल कर लेता है। किसी प्रकार से आप टमाटर की खेती कर रहे हैं तो नीचे से यानी बॉटम साइड से लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट का अटैक होता है, यानी जड़ों के पास से ही लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट का फंगस लगना स्टार्ट होता है। यानी फंगस जो होता है लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट, यह हमारी फसलों में, हमारी टमाटर की क्रॉप में नीचे से ऊपर की तरफ आता है। लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट इतना खतरनाक फंगस होता है जो हमारी फसलों को कमज़ोर कर देता है, बर्बाद कर देता है। तो याद रखना है, जो आप वीडियो पर देख रहे हैं ये है लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट। किसी प्रकार का ब्लाइट है तो आपको हम फंगिसाइड के बारे में बताने वाले हैं, लेकिन आपको याद रखना है जो ब्लाइट होता है वह नीचे से ऊपर की तरफ आता है और इतना खतरनाक होता है, यदि हमने सही टाइम पर सही फंगिसाइड का स्प्रे ना किया तो हमारी फसल न केवल कमज़ोर हो जाएगी बल्कि एकदम पीली पीली सी और नीचे से पत्ते सूखने लगेंगे, जिसे हम लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट यानी अंगेती झुलसा और पछेती झुलसा के नाम से जानते हैं। इस खतरनाक फंगस को कंट्रोल करने के लिए आप स्प्रे कर सकते हैं कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% डब्ल्यू पी को आप स्प्रे कर सकते हैं, जो आपको सिजेंटा कंपनी की ब्लू कॉपर फंगिसाइड पर स्प्रे कर सकते हैं, यानी जो आपको सिजेंटा कंपनी की ब्लू कॉपर फंगिसाइड आती है उस पर आपको मिल जाएगी। ब्लू कॉपर फंगिसाइड को आप यह कॉन्टैक्ट के साथ साथ प्रोटेक्टिव फंगिसाइड है और यदि आप इसको स्प्रे करेंगे तो अपने टमाटरों में लीफ स्पॉट्स के अलावा फ्रूट्स रॉट्स, लेट ब्लाइट और डाउनी मिल्ड्यूट के अलावा आप अर्ली ब्लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें जो कंटेंट है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% जो कि डब्ल्यू पी फॉर्म में आता है, यानी पाउडर फॉर्म में आता है। आइए बात करते हैं इसको आप टमाटर पर कब छिड़काव करना चाहिए। जब आपकी क्रॉप पर, जब आपकी टमाटर की फसल पर अटैक हो यानी लेट ब्लाइट या फिर किसी भी ब्लाइट का अटैक है, तब आप किसी भी स्टेज में आप सिजेंटा कंपनी की ब्लू कॉपर फंगिसाइड को स्प्रे कर सकते हैं। इसको आपको टमाटर पर स्प्रे करना है 15 लीटर पानी में 50 ग्राम और प्रति एकड़ 200 लीटर पानी 500 ग्राम छिड़काव कर दें।
500 ग्राम का प्राइस तीन सौ रुपये के समथिंग आता है। इसके अलावा जो आपकी टमाटर की क्रॉप है उस पर यह फंगस लगा हुआ है यानी फ्रूट्स रॉट्स का भी अटैक है, तो उस कंडीशन में भी आप सिजेंटा कंपनी की ब्लू कॉपर फंगिसाइड को स्प्रे कर सकते हैं 500 ग्राम प्रति एकड़। लेकिन आपको सावधानी भी रखनी है। कैसी सावधानी? आप इसको एनपीके के साथ मिक्स करके स्प्रे ना करें और आप कीटनाशक दवाइयों के साथ भी मिक्स करके स्प्रे तो कर सकते हैं लेकिन ना करें, लेकिन आपको एनपीके और खरपतवार नाशक के साथ मिक्स करके स्प्रे ना करें। और ज़्यादा बेस्ट होगा कि आपके खेत में यानी जड़ों के पास नमी है, फिर आप इसको स्प्रे करें पंप की सहायता से या फिर गनर की सहायता से, जिससे भी आपको स्प्रे इसको करना है। तो आज की वीडियो में हमने आपको बताया खासकर टमाटर की फसल में लेट ब्लाइट, अर्ली यानी अंगेती झुलसा और पछेती झुलसा को कंट्रोल करने के लिए सिजेंटा कंपनी की आप ब्लू कॉपर फंगिसाइड को स्प्रे कर सकते हैं। वीडियो को आपने पूरा देखा उसके लिए thank you so much.